Dear Students, यह वीडियो सोलूशन का है, जो विकली टेस्ट साइन्स का हुआ था, उस साइन्स के सोलूशन का यह वीडियो है, आपका कॉस्चन है, Name the process to separate the components of the following mixtures, rice, husk and tinny stones, किस process से separate किया जाता है, तो यह question आपका यहाँ से था, Rice, husk and tinny stones, hand picking process से separate किया जाता है, हाथ से पकड़ कर, चुन कर, छोटे-छोटे stone को separate किया जाता है, अगला question है आपका, wheat floor and husk, wheat floor and husk, किस process से separate किया जाता है, wheat floor and husk, Seating, Seating means होता है, च्छाननी, च्छाननी से उसको separate किया जाता है, floor को, उसके बाद आपका अगला question है, Grain's Attached to Stock in Fields, Grain's Attached to Stock in Fields, Winnowing Process से separate किया जाता है, Winnowing Process आपने पढ़ा होगा, Harvesting करने के बाद, Crop को जोड़-जोड़ से पीटा जाता है, और फिर, उसको हाथ से पकड़ कर, हावा में उड़ाया जाता है, जो आप यहाँ देख सकते हैं, यह आपका Winnowing Process है, जिससे Grain's को अलग करते हैं, Stock से, उसके बाद इसमें एक और question है, Iron Filling from the Soil, Iron को हम लोग लोहा को separate कैसे करते हैं, Soil से, तो Magnetic Separation से, जो आप यहाँ पढ़े होंगे, Magnetic Separation Process, उसके बाद आपका आगला question था, Vs of the following are, Homogeneous and Heterogeneous Nicture, इसमें से कौन Homogeneous and Heterogeneous Nicture है, Steel Ball, जो आपका question यहाँ से था, Steel Balls, कौन सा मिक्चर है, Homogeneous Micture है, Steel का कटोरी कोई बनता है, Steel का Ball बनता है, तो वो कैसा मिक्चर होता है, तो Homogeneous Micture होता है, क्यों? क्योंकि उसके सारे कंपोनेंट, इक्वल, उनिफॉर्म एमाउंट में, सभी जगा फैलो होते हैं, उनिफॉर्म एमाउंट में, सारे मिक्चर, सारे मिक्चर के कंपोनेंट, फैले होते हैं, जिसको Homogeneous Micture कहा जाता है, उसके बाद आपका अगला कोश्चन था, Cooked Mixed Vegetable, Cooked Mixed Vegetable, जो हम लोग Vegetable बनाते हैं, बना हुआ Mixed Vegetable, वो कौन सा मिक्चर होगा, तो हेटरोजिनियस होगा, क्योंकि उसमें, डिफ्रेंट डिफ्रेंट वेजिटेबल होगे, जिसके Amount कोई ज़्यादा भी हो सकते हैं, कम भी हो सकते हैं, तो हेटरोजिनियस मिक्चर में हम लोग पढ़ेते हैं, कि Ununiformly, Micture of Component Mixed हो, मतलब एक समान Component ना हो, एक जैसा Component ना हो, सारे मिक्चर के Component अलग-अलग एमाउन्ट में फैले हो, तो उसको हेटरोजिनियस हम लोग पढ़ेते हैं, तो ये हेटरोजिनियस मिक्चर होगा, Alcohol Mixed in Water, ये आपका अगला कोशन है, Alcohol Mixed in Water, Alcohol को Water में मिक्चर करते हैं, तो ये कौन सा मिक्चर हैं, तो Homogeneous Miction है, Homogeneous Miction मिक्चर मिंस, जिसके सारे मिक्चर के Component, Uniform, एक समान सभी जगा फैले हो, तो Alcohol and Water को मिक्च करने के बाद, Alcohol and Water, एक साथ, पुड़े कंटेनर में फैल जाते हैं, जैसा कि Milk and Water को मिक्च किया जाएगा, तो वैसे ही Milk and Water, एक दूसरे में घुल मिल जाएंगे, सभी जगा Uniform फैल जाएंगे, तो वो भी Homogeneous होगा, अगला कोशन था आपका True-False, Elm Dissolve in Water Easily, Elm जो आपका कोशन यहाँ से था, Elm Dissolve in Water Easily, यह True होगा, कुछी दिन पहले हम लोग पढ़े थे, कि Elm Water में असानी से Dissolve कर जाता है, जिससे वो Lighter Dust Particle को, नीचे Settle होने में हेल्प करता है, अगला कोशन है आपका, जो Liquid Filtration के बाद प्राफ्ट होता है, उसको Filtrate कहते हैं, तो हाँ सही बात है, True है, जो Liquid Filtration के बाद प्राफ्ट होता है, उसको Filtrate ही कहा जाता है, अगला कोशन है आपका, Evaporation Takes Place Continuously in Nature, हम लोग पढ़े थे, Evaporation Takes Place Continuously in Nature, यह True है, Evaporation नेचर में लगतार होते रहता है, जैसे कहीं Pond में पानी है, तो वो पानी दीरे-दीरे कम होते जाता है, जैसे-जैसे Heat बढ़ता है, तो Heat बढ़ने के साथ साथ वो Evaporate होता है, Heat का Level बढ़ता है, तो Evaporation का Level भी बढ़ता है, तो continuously हमारे नेचर में प्रकिर्ती में ये होते रहता है विपोरेशन, means true है अगला कोश्चन है आपका What is separation? separation का definition आप लोग यहां पढ़े हैं separation का definition The process of removing unwanted things from mixtures is known as separation उसके बाद अगला कोश्चन है What do you mean by sedimentation? Sedimentation भी आप लोग हाली फिलाने पढ़े थे Sedimentation is a process in which heavier insoluble particles settle down at the bottom ये आप हाली फिलाने पढ़े हैं उसके बाद है Draw the chart of classification of substance Classification of substance का chart draw करना है जो यहां पर है Classification of substance ये चार्ट आपको draw करने थे उसके बाद है draw the diagram of filtration of sand and salt from water ये भी आप हाली फिलाने पढ़े थे जो यहां है filtration of sand and salt from water ये चार्ट आपको draw करना था Thank you प्रूब झालो